लेकिन हमारे नेता के अंदर स्वार्थ नहीं है, वो जनहित में जनता के लिए काम करते हैं।
जी।
जो भी उनके द्वारा काम हुआ है, अभी तक तो किसी का पेमेंट भी नहीं हुआ है, तो कहाँ से उन्होंने घोटाला कर दिया भाई। अभी बालू का समस्या हमारे bankeybazar क्षेत्र में इतना जोर शोर से है। पूर्व में धरना प्रदर्शन।
नमस्कार, तो आप देख रहे हैं nazar janta news। तो देखिए आज मैं पहुंच चुका हूं अजमत खां, जो हम पार्टी के प्रखंड अध्यक्ष हैं, जो डुमरामा गांव के bankeybazar प्रखंड में पड़ता है। तो देखिए यहां पे मैं आज पहुंच चुका हूं। मैं इनसे बस कुछ सवाल पूछने का रीज़न है कि जो हम पार्टी के जो अध्यक्ष थे संतोष कुमार सुमन, जो अपने अध्यक्षता से यानी जो मंत्री पद से इस्तीफा दे दिए हैं, और क्या कारण है कि इस्तीफा उनको देना पड़ा। तो चलिए मैं इनसे मैं बात करता हूं। सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर सर।
सर धन्यवाद, आपके भी चैनल को मैं धन्यवाद देता हूं कि आप आए और हमसे कुछ पूछना चाह रहे हैं। क्या पूछना चाह रहे हैं
सर? आप ये बताइए कि जो संतोष कुमार सुमन जी हैं, हम पार्टी को छोड़कर इस्तीफा क्यों देने का मतलब निकल रहा?
देखिए, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जो हैं संतोष कुमार सुमन जी, हमारी पार्टी किसी के दबाव में रह के काम करना नहीं चाहती है, किसी के दबाव में रह के काम नहीं करना चाहती।
जी
हमारी पार्टी के चारों अध्यक्ष, ये चारों विधायक जो है सात तारीख को माननीय मुख्यमंत्री से जाके मिले, नीतीश कुमार जी से मिले, उन्होंने अपना प्रस्ताव रखा। तो माननीय मंत्री जी का, मुख्यमंत्री जी का कहना है कि आप अपने पार्टी को विलय कर दीजिए। ये कहाँ का सवाल है भाई? तो वो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष और अन्यथा हमारे पार्टी के संस्थापक श्री जीतनराम मांझी जी ने कहा कि नहीं भाई, हम अपने इतने कार्यकर्ताओं के साथ अपना बात रखा है, हम पार्टी को विलय नहीं कर सकते हैं। और तो उन्होंने कहा ठीक है, तो फिर आप अपना रास्ता देख सकते हैं। तो हम लोगों ने, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने देखा कि भाई रास्ता देख सकते हैं, तो हम छोड़ दिया, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया पार्टी से।
सर, उन पे जो आरोप लग रहा है कि जो सौ करोड़ का घोटाला लगा है, कितना सच है कि सही है गलत है?
देखिए, ये आरोप लगाना आसान चीज़ है, आरोप किसी पर भी किसी को लगा दे, लेकिन साबित करना बहुत ज़रूरी चीज़ है। आपने आरोप लगा दिया, सबसे पहले लघु सिंचाई विभाग में उन्होंने कितना दिन मंत्री पद पर संभाला पद को, ये आपको देखना पड़ेगा। और जो भी उनके द्वारा काम हुआ है, अभी तक तो किसी का पेमेंट भी नहीं हुआ है, तो कहाँ से उन्होंने घोटाला कर दिया भाई? ये साबित करना होगा। किसी के ऊपर आरोप लगाने से पहले उसको साबित करना होगा। साबित करेंगे तो अगर साबित में पाए जाएंगे तो भाई उनको जो दंड मिलेगा वो दिया जाए, लेकिन साबित कीजिए। आरोप लगाना आसान है, साबित करना बड़ी मुश्किल काम है।
सर, तो ऐसा तो नहीं होगा कि उन पे ऐसे ही जुर्म लगा होगा, कुछ तो कुछ उनका साक्ष्य मिला होगा तभी तो किए होंगे।
ना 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 ना, नेतागण कुछ बोल देते हैं, कोई साक्ष्य नहीं है। साक्ष्य अगर रहता तो अगर मैं मीडिया के सामने अगर कुछ बोल रहे हैं तो साक्ष्य के साथ बोलिए, उठल्लू की तरह बोल देना तो ये नासमझी वाली बात है, ऐसे बोलना।
सर, तो ये जो इस्तीफा दे रहे हैं तो क्या आपको लग रहा है कि किस पार्टी के तरफ वो सटने वाले हैं?
देखिए, पार्टी इस्तीफा दिया है, हम लोग ऐसे भी पहले भी हमारे माननीय ने, नेता पार्टी के संरक्षक श्री श्री जीतनराम मांझी जी जो हैं वो नीतीश कुमार के साथ थे, ना कि महागठबंधन के साथ।
जी।
महागठबंधन के साथ नहीं थे, वो नीतीश कुमार जी के साथ थे। आज भी वो कहते हैं कि नीतीश कुमार को हम मानते जानते हैं। एक चीज़ आपको बता देना चाह रहे हैं कि जब इससे पहले जो सरकार रही है बिहार में, जब हमारे बीजेपी के साथ जो सरकार थी, उस वक्त भी ऑफ़र दिया गया था हमारे ने हम लोगों को कि आप आरजेडी में चले आइए और आपको अच्छा ओहदा भी मिलेगा, अच्छा पोस्ट भी मिलेगा, हो सकता है कि उप मुख्यमंत्री भी मिल सकता था। लेकिन हमारे नेता के अंदर स्वार्थ नहीं है, वो जनहित में जनता के लिए काम करते हैं।
जी।
अभी एक चीज़ बता दीजिए, कई बार अभी बालू का समस्या हमारे bankeybazar क्षेत्र में इतना ज़ोर शोर से है। पूर्व में धरना प्रदर्शन चल रहा था तो उसमें उन्होंने जनता के साथ आके उस पर रोक लगवाया, आपका कुछ दिन बालू रोक भी लगा, फिर से चालू कर दिया गया, फिर विरोध हुआ। हमारे क्षेत्र के कई लोगों पर जो किसी तरह से इसमें सम्मिलित नहीं है उनके ऊपर भी एफआईआर हुआ है। तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो है। हमारे नेता जनता के साथ हैं, बालू के साथ नहीं है। तो ये बार बार नीतीश जी को कह रहे हैं कि यहाँ पर बंद कराया जाए, वो सुन नहीं रहे थे। बहुत कुछ सोचने समझने के बाद इनका कहना हुआ कि आप विलय कर जाइएगा तो आपके ऊपर प्रेशर नहीं रहेगा। तो बोले कि भाई हम जनता के लिए काम करते हैं, हम विलय नहीं करेंगे,
जी।
पार्टी से अलग रहना हम अपने आप को बेहतर समझते हैं, लेकिन विलय नहीं करेंगे।
सर, ये जो संतोष कुमार जो सुमन जो इस्तीफा दिए हैं, तो क्या ऐसा लग रहा है कि बीजेपी तरफ से कुछ ऑफर क्या मिला है?
ना देखिए, ऑफ़र का जहाँ तक बात है, हमारे माननीय अध्यक्ष महोदय एक पढ़े लिखे और बुद्धिजीवी इंसान हैं और आपको पहले भी हम बता चुके हैं कि हम लोग, हमारी पार्टी नीतीश कुमार के साथ थी और किसी गठबंधन में नहीं थी। अब हम लोग अलग हुए हैं, अभी किसी तरह का निर्णय नहीं लिया है कि कहाँ जाएंगे। ऑफ़र की जहाँ तक बात है तो ऑफ़र तो आएगा ही, अगर, अगर एक पार्टी को हमने छोड़ा है तो दूसरी पार्टी ऑफ़र देगी ही। ये भी आपको बता दें कि हमारी पार्टी जिस स्पीड में पूरे बिहार में जिस तरह से संगठन को मजबूत कर रही है और जिस तरह से हमारा संगठन मजबूत हुआ हुआ है, हो सकता है कि हम अकेले इलेक्शन लड़ें, ये भी हो सकता है।
जी।
ये आपको तेईस तारीख के बाद समझ में आएगा। तेईस तारीख को बैठक है विपक्षी दलों का, उसमें देखिए क्या निकल के आता है, तभी कुछ होगा।
तो आप देख रहे थे nazar janta news। जय हिंद।